Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज छत्तीसगढ़ के सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज को हम लेकर आए हैं, जो टेस्ट सीरीज पाँच है, जो एसआई और एसएफ के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और संभावित क्वेश्चन है। यह सभी छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए हम बात करते हैं। इसके अतिरिक्त हमने चार टेस्ट है और भी लगाए हैं, आप उसे भी देखिए। पहला इसमें क्वेश्चन है कि एनटीपीसी सिंपत बिलासपुर का विद्युत उत्पादन क्षमता कितना मेगावाट है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं और संभावित जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं उन सभी क्वेश्चनों को हम टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं। तो इसमें देखिए है आपका सिक्सटी का राइट ऑप्शन सी नंबर होगा, यानी कि एनटीपीसी सिंपत बिलासपुर का विद्युत जो उत्पादन क्षमता मेगावाट है वह उनतीस सौ अस्सी मेगावाट है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया गया है कि एन एस पावर कॉरपोरेशन कहाँ पर स्थित है। तो एस एन पावर कॉरपोरेशन कहाँ पर स्थित है, तो इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर, यानी कि भिलाई में स्थित है। इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, भिलाई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में आठ बृहद परियोजना स्थित है और इन बृहद परियोजनाओं के स्थापना वर्ष के संदर्भ में कौन सा विकल्प सत्य नहीं है। सत्य आपको विकल्प इसमें छांटना है, इसका राइट ऑप्शन बी नंबर होगा। सत्य नहीं है यानी कि कोडार परियोजना जो है इतना में उन्नीस सौ छिहत्तर में दो हज़ार तक बना था, तो यह स्थापना वर्ष गलत है। जबकि सिक्सार परियोजना उन्नीस सौ पंचानवे में, तांदुला उन्नीस सौ तेरह में, जोक परिवर्तन उन्नीस सौ परिवर्तन उन्नीस सौ पचहत्तर में बना था। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा बीपीएल परिवारों को कितनी यूनिट बिजली निःशुल्क प्रदान की जा रही है। तो निःशुल्क प्रदान किया जाता है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा बीपीएल परिवारों को कितनी यूनिट बिजली निःशुल्क प्रदान की जा रही है। तिरसठ के इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा। तीस यूनिट बिजली जो है बीपीएल परिवारों को क्या है निःशुल्क प्रदान किया जाता है और चार सौ यूनिट तक हाफ बिल उन्हें देना पड़ता है बिजली बिल में। नेक्स्ट हम बात करेंगे वनावरण विवरण के आधार पर अत्यंत सघन वनों में कौन से जिले का क्षेत्रफल न्यूनतम है। तो इसका चौंसठ का आपका राइट ऑप्शन सी नंबर होगा, यानी कि सरगुजा है। इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सरगुजा है। वनावरण विवरण के आधार पर अत्यंत सघन वनों में कौन से जिले का क्षेत्रफल न्यूनतम है, तो सरगुजा जिले का जो क्षेत्रफल है सबसे न्यूनतम पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं पैंसठ, भारत के मुख्य खनिज राजस्व उत्पादन में राज्य का योगदान कितना है। तो भारत के राजस्व जो है उत्पादन में भारत का पंद्रह दशमलव ग्यारह परसेंट, यानी इसका सी नंबर सही होगा, पंद्रह दशमलव ग्यारह परसेंट जो है भारत के मुख्य खनिज राजस्व उत्पादन में राज्य का योगदान है। नेक्स्ट हम बात कर सकते हैं। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में वन संपदा के संबंध में असत्य कथन को चयन कीजिए। वन संपदा के वन संपदा के बारे में असत्य कथन को चयन करना है। इसमें असत्य कथन कौन सा है, कितना योगदान है, ठीक है।
मुख्यतः उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं, पतझड़ वन नहीं पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन उत्तरी एवं दक्षिणी वन वृत्त में पाए जाते हैं। बस्तर को साल वनों का द्वीप कहा जाता है। तो इसमें असत्य कथन आपको छांटना था, असत्य कथन इसमें बी नंबर होगा, पतझड़ वन नहीं पाए जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ में पतझड़ वन भी पाए जाते हैं, यहाँ पर नहीं पाए जाते हैं लिखा हुआ है। और बस्तर को साल वनों का द्वीप कहा जाता है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन एवं उत्तरी एवं दक्षिणी वन वृत्त में भी पाए जाते हैं, तो भी कथन क्या है, सही है। प्रशासनिक आधार पर वर्गीकृत, ठीक है, अवर्गीकृत वनों के न्यूनतम क्षेत्रफल में कौन से जिले आता है? तो न्यूनतम क्षेत्रफल कौन सा जिला है? तो इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा, धमतरी जिले है जो कि अवर्गीकृत जिले में आते हैं। वर्तमान में कितने लघु वनोपज पर सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर जो है खरीदी कर रही है? कितने वनोमूल हैं जिनमें लघुत्तम वनोपज हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि बावन जो है, बावन वनोपज का जो है लघुत्तम जो है वनोपज का मूल्य निर्धारित किया गया है, उसके आधार पर खरीदा जा रहा है, जिसे हम एमएसपी के नाम से भी हम जानते हैं, मिनिमम सब, सब मिनिमम सपोर्ट प्राइस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ राज्य में लौह अयस्क के खनिज के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें कथन सत्य आपको बताना है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर, यानी कि वन ओटी सही है। बैलाडीला में कुल चौदह निक्षेप स्थित है। खनिज राजस्व आय में दूसरा स्थान रखता है। धमतरी और दुर्ग में लौह अयस्क का साक्ष्य गलत है। उत्खनन एस द्वारा होता है, बिल्कुल गलत है। तो इस प्रकार से वन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेमरू एलिफेंट रिजर्व की स्थापना कौन से वर्ष में हुआ था, इसके बारे में पूछा गया था। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सेवेंटी के ए नंबर, यानी कि 2019 में। लेमरू एलिफेंट रिजर्व की स्थापना कब हुई थी? 2019 में हुआ था। नेक्स्ट है, सिंचाई संकट को दूर करने के लिए प्रदेश में नदियों को जोड़ने की कार्रवाई शुरू की गई है। इनमें से कौन सी परियोजना लिंक परियोजना में शामिल नहीं है? ठीक है, सिंचाई संकट को दूर करने के लिए प्रदेश में नदियों को जोड़ने की कार्रवाई शुरू की गई है। इनमें से कौन सी परियोजना लिंक परियोजना में शामिल नहीं है? ये सेवेंटी वन का इसका राइट ऑप्शन ए नंबर होगा। महानदी और शिवनाथ नदी को नहीं जोड़ा जा रहा, जबकि पैरी महानदी को जोड़ा जा रहा है। महानदी तांदुला को भी जोड़ा गया है और रेहर और अटेम को भी जोड़ा गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में कौन से बांध के अंतर्गत जल विद्युत परियोजना स्थापित है जो दिए गए विकल्प से अलग है? तो सेवेंटी टू का इसका राइट ऑप्शन सी नंबर होगा, खुडिया बांध। खुडिया बांध जो है जल विद्युत परियोजना स्थापित से क्या है, विकल्प में अलग है, क्योंकि गंगरेल बांध रुद्री हसदेव में क्या है, विद्युत उत्पन्न किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है सही जोड़ी मिलाना था, कौन सा आपका अभ्यारण्य कौन से जिले में पाए जाते हैं? तमोर पिंगला सभी लोग जानते होंगे, अचानक मार।
ठीक है, तमोर पिंगला किस जिले में स्थित है? बादलखोल, जसपुर, सीतानदी, धमतरी, भोरमदेव, कवर्धा, तमोर पिंगला सूरजपुर के क्षेत्र में स्थित है। इस प्रकार से तिहत्तर का इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी नंबर होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे दीपका, केवरा, कुसमुंडा, मुकुंद घाट यह क्षेत्र कोरबा जिले में स्थित है, जो कि खनिज के लिए उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो दीपका, गेवरा, कुसमुंडा, मुकुंद घाट जो कोरबा में किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ये नंबर, यानी कोयला के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के वन या वन्यजीव के संदर्भ में कौन सा कथन क्या है, विद्यमान है, यानी सत्य कथन इसमें पूछा गया है। पचहत्तर का इसका राइट ऑप्शन आपका डी नंबर होगा, यानी सभी कथन सत्य हैं। यानी कि अचानक मर जो है अमरकंटक चौदहवें क्रम का बायोस्फीयर है, सही है। कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुआ था, भी सही है। हर्बल उत्पाद के विक्रय रायपुर रेलवे स्टेशन से होता है, भी सही है। छत्तीसगढ़ में जैव विविधता बोर्ड 16 फरवरी 2006 को स्थापित किया गया था, ये भी कथन सही है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में कौन से खनिज का उत्पादन प्रतिशत सर्वाधिक है, इसके बारे में पूछा गया था। खनिज का उत्पादन प्रतिशत सर्वाधिक है, कौन सा खनिज सबसे अधिक पाया जाता है छत्तीसगढ़ में? तो आप लोग जानते होंगे छत्तीसगढ़ में कोयला सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो ऑप्शन इसका बी होगा। नेक्स्ट है खनिज की प्रकृति के आधार पर निम्नलिखित में से कौन से खनिज गौण खनिज के अंतर्गत शामिल नहीं है? गौण खनिज का मतलब वो होता है जो कि बहुत ही कम मात्रा में मिलते हैं। खनिज की प्रकृति के आधार पर निम्नलिखित में से कौन से खनिज गौण खनिज के अंतर्गत आते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ग्रेफाइट। ग्रेफाइट नहीं है, ठीक है, इसमें ग्रेफाइट क्या है, एक महत्वपूर्ण खनिज है जो यहाँ पर पाया जाता है बॉक्साइट के रूप में, जबकि ग्रेनाइट, फायर क्ले और चूना पत्थर जो है सभी गौण खनिज के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। छत्तीसगढ़ में छह राष्ट्रीयकृत इमली लकड़ी की प्राप्ति जो है प्रजाति पाई जाती है। उपरोक्त में कौन सा विकल्प भिन्न है? साल, सागौन, शीशम, तेंदु वृक्ष है। तो छत्तीसगढ़ की जो इमारती लकड़ी है, आप सभी लोग जानते होंगे कि इमारती लकड़ी किससे बनता है, साल, सागौन, शीशम है। तेंदु पत्ता वृक्ष आपने देखा होगा, निश्चित रूप से गाँव में रहते होंगे तो, तो इस प्रकार के जो वृक्ष है वो काफ़ी कम मात्रा में और मजबूत नहीं होते हैं। तेंदु वृक्ष इसका 78 का डी नंबर राइट होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि भिलाई इस्पात संयंत्र के संदर्भ में कौन सा, ठीक है, असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो इसमें कौन सा असत्य है आपको छांटना था, तो इसका राइट ऑप्शन बी नंबर होगा। यानी कि स्थापना रूस के सहयोग से भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी। उत्पादन उन्नीस सौ उनसठ में प्रारंभ हुआ, स्थापना वर्ष द्वितीय द्वितीय पंचवर्षीय योजना हुआ और सी I L के अधीन उपक्रम है, तो बिल्कुल गलत है, यह सी I L के अधीन उपक्रम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सही जोड़ी आपको यहाँ पर प्राप्त करना है। सेंदूरगढ़ है, आरी डोंगरी है, बाराद्वार है, हिरी है, क्षेत्र है और प्राप्त खनिज है। कौन सा खनिज किस क्षेत्र से प्राप्त किया जाता है, इससे क्वेश्चन हमेशा ही पूछा जाता है। एटी के इसका राइट ऑप्शन आपको हम बता रहे हैं डी नंबर होगा, यानी कि सेंदूरगढ़ जो है वो कोयला के लिए प्रसिद्ध है, सेंदूरगढ़ कोयला के लिए प्रसिद्ध है। आरी डोंगरी, आरी डोंगरी जो होता है कहाँ लो एस का पाया जाता है, कहाँ पर स्थित है आरी डोंगरी, कमेंट करके हमें बताइएगा। बारह द्वार है आपका सी, बारह द्वार इसका हो जाएगा वन, यानी कि डोलामाइट। बारह द्वार क्या है, डोलामाइट के लिए है। और हीरी जो है आपका चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं हाँ, कथा उद्योग में कथा निकालने के लिए कौन से वृक्ष का प्रयोग किया जाता है? सभी लोग जानते होंगे खैर वृक्ष का प्रयोग महत्वपूर्ण रूप से किया जाता है कथा के लिए। तो 81 का इसका राइट ऑप्शन सी नंबर होगा। राज्य के नई औद्योगिक नीति वर्ष 2019 से प्रारंभ की गई, यह कौन सी तिथि से लागू हुई है? तो सभी लोग जानते होंगे इसका राइट ऑप्शन बी नंबर होगा, एक नवंबर से लागू किया गया है और 2024 तक इसे चलाया जाएगा। भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात चित्रकूट जलप्रपात के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? इसमें से असत्य कथन आपको छांटना था, इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर क्या है, असत्य कथन है। भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात जिसे हम चित्रकूट जलप्रपात के नाम से हम जानते हैं, यह इंद्रावती नदी पर स्थित है। भारत का नियाग्रा कहा जाता है। इसकी चौड़ाई लगभग 300 फीट है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन से जलप्रपात बस्तर जिले में स्थित है? तो बस्तर जिले का सबसे महत्वपूर्ण जलप्रपात तीरथगढ़ जलप्रपात, कांकेर धारा जलप्रपात और क्या है तामड़ा धूमर जलप्रपात। तो 84 का इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर, उपरोक्त सभी है, बस्तर जिले में पाया जाता है तीरथगढ़ जलप्रपात। ठीक है, मुनगा नदी पर है, कांकेर धारा जलप्रपात कांकेर नदी पर है और तामड़ा घूमर जलप्रपात जो कि इंद्रावती नदी पर ही है। तो इस प्रकार से यह सभी जलप्रपात बस्तर जिले में स्थित है। अल्ट्राटेक सीमेंट कंपनी कौन से स्थान पर स्थित है? तो पचासी का इसका राइट ऑप्शन होगा, पचासी का राइट ऑप्शन क्या होगा? ए नंबर होगा, यानी कि हिरनी। हिरमी जो है अल्ट्राटेक सीमेंट कंपनी जो है हिरमी में स्थित है। सूरतगढ़ जलप्रपात कौन सी नदी के संगम पर स्थित है? सूरतगढ़ जलप्रपात सभी लोग जानते होंगे कि सूरतगढ़ कौन से स्थान पर है। इस स्थान को अगर लोकेट कर पाए तो निश्चित रूप से इसका सही आंसर आप दे पाएंगे। सूरतगढ़ जलप्रपात दंतेवाड़ा में डंकनी संकनी नदी के तट पर स्थित है या उसी पर स्थित है। नेक्स्ट है, माँ दंतेश्वरी शक्कर कारखाना स्थापना वर्ष है। तो दंतेश्वरी शक्कर कारखाना स्थापना 2000 कब किया गया था? 2003, 2007, 2009। इसका राइट ऑप्शन सतासी का आपका हो जाएगा बी नंबर 2009 में किया गया था। इसी प्रकार से चार जो है शक्कर कारखाना वर्तमान समय में संचालित है छत्तीसगढ़ में। हमेशा क्वेश्चन पूछा गया था, मेंस में भी इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वाधिक सोना का उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जो है सोना उत्पादन करने वाला जो जिला है वह जिला है बलौदा बाजार। बलौदा बाजार के सोना खान से सर्वाधिक सोने का उत्पादन किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ के स्थित केंद्र सरकार के औद्योगिक प्रतिष्ठान में हर्स्को कॉर्पोरेशन अमेरिका द्वारा निर्मित उद्योग है। तो 89 के इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा, यानी कि आपका हो जाएगा फेरोस्कोप कॉपर लिमिटेड कॉर्पोरेटेड लिमिटेड के नाम से हम जानते हैं। सोनबेरा की पठार मुख्य रूप से उड़ीसा राज्य के विस्तृत है, परंतु छत्तीसगढ़ के कौन से जिले में कुछ भाग फैला हुआ है? तो इसका राइट आंसर 90 का डी नंबर होगा, यानी कि ए और सी, यानी कि गरियाबंद और महासमुंद में सोनबेरा की पठार फैला हुआ है जो उड़ीसा राज्य के विस्तृत है, किंतु छत्तीसगढ़ के कुछ जिले के कुछ भाग में भी फैला हुआ है, तो वह है गरियाबंद और महासमुंद। वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कौन से एयरपोर्ट से राष्ट्रीय उड़ान प्रारंभ नहीं हुआ है?
ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन 91 का ए नंबर होगा, महामाया एयरपोर्ट दरिमा से। महामाया एयरपोर्ट दरिमा जो है अंबिकापुर में स्थित है। आप सभी लोग जानते होंगे कि बिलासा बाई केवट एयरपोर्ट चकरभाटा बिलासपुर में संचालित किए जा रहे हैं वर्तमान समय में। राष्ट्रीय उड़ान माँ दंतेश्वरी एयरपोर्ट जगदलपुर से भी संचालित किए जा रहे हैं और इसमें माँ महामाया एयरपोर्ट दरिमा जो है अंबिकापुर वर्तमान समय में जो है राष्ट्रीय उड़ान अभी संचालित नहीं किए जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, प्रदेश में पाए जाने वाले चट्टानों के आधार पर मुख्य रूप से कितनी प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो 92 का इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि पाँच प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। छत्तीसगढ़ में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? मुख्य रूप से पाँच प्रकार की मिट्टी सभी लोग जानते होंगे। मिट्टी से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? सभी लोग जानते होंगे छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? बीस है। इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस होगा। छत्तीसगढ़ में जलवायु फैलाव के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? 94 का इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ये नंबर, यानी कि छत्तीसगढ़ में वर्षा मानसून पर निर्भर करती है। ये कथन बिल्कुल क्या है? सत्य कथन के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के राज्य विद्युत मंडल का गठन 2008 में विभाजन कर पाँच कंपनियां बनाई गई थी। इसका राइट ऑप्शन आपको देना था। इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तीन था। इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तीन है। जलवायु कौन से भाषा का शब्द है? जलवायु जो है आपका कौन सा भाषा का शब्द है? तो इसका राइट ऑप्शन ये नंबर होगा, अरबी भाषा के शब्द है। छत्तीसगढ़ की चेरापूंजी कौन से क्षेत्र को कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी अबूझमाड़ क्षेत्र को कहा जाता है, जो कि नारायणपुर जिले में महत्वपूर्ण रूप से स्थापित है। परिवहन के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए। तो इसमें हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के परिवहन के बारे में, इसमें पूछा गया था। सर्वाधिक सोना उत्पादन करने वाला हमने बताया था, सरकार द्वारा निर्मित उद्योग भी बताया था। परिवहन के संबंध में सत्य कथन की पहचान कीजिए। अंठानवे का इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि छत्तीसगढ़ में मेट्रो रेलवे का विकास तीन चरणों में किया जाएगा। ये कथन क्या है? सत्य कथन है। पोलावरम बांध गोदावरी नदी पर स्थित है। यह बांध भारत के किन किन राज्यों के बीच विवादित है? तो पोलावरम बांध एक तो छत्तीसगढ़ होगा, दूसरा आपका कितना होगा? आंध्र प्रदेश। निन्यानवे सभी नंबर होगा। छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच पोलावरम बांध जो विवादित है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। छत्तीसगढ़ में शैल समूहों को संदर्भ में कौन सा विशेषता विद्यमान नहीं है? तो हंड्रेड का इसका बी नंबर होगा। लाफागढ़ या पौड़ी क्षेत्र में धारवाड़ शैल समूह विद्यमान है, तो बिल्कुल गलत है। यदि मैप के माध्यम से आप यदि पढ़ते हैं तो इस प्रकार क्वेश्चन को आसानी से बनाया जा सकता है। गोंडवाना शैल समूह का विस्तार सरगुजा जिले में है। टर्सरी क्रम का शैल समूह विद्यमान नहीं है। चूना पत्थर का संबंध निम्न विद्यमान से है। इस प्रकार के महत्वपूर्ण सीरीज के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।